फुली का गुलाम, जेक अफ क्लाब्स आज एक कहानी सुनाता हूँ एक आदमी है, खुश है गाउं गाउं सहर सहर जाकर सामान बेजता है एक दिन गड़े में गिर गया अंधेरा है, कुछ समझ में नहीं आया का है, किस ने गिराया, कोन निकालेगा अब तो हिम्मत भी तूटने लगी थी कि बचेंगे एक दिन कोई आया और पूछा मैं तुम्हें बहार निकालूगा, तैयार हो आदमी बोला, हाँ, अग्वन के लिए मुझे बचा लो अंजान आदमी बोला, पर एक सार्थ है मेरी आदमी बोला, क्या? अंजान आदमी, बाहर आने के बाद तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी मंजूर है आदमी, आपर क्या करना पड़ेगा? अंजान आदमी, लोगों को इस खड़े में गीराने मेरी मदद करनी पड़ेगी आदमी, अब समझा, तुमने ही मुझे गीराये था अब बाहर भी तुम ही निकालो और अपने पापों में सामिल कर लोगे अंजान आदमी, हाँ, तुमारे पास यहीं एक रास्ता है, जिन्दा रहने का आदमी कुछ देर बाद बोला, मुझे मंजूर नहीं है मैं यहाँ मर जाओंगा, लेकिन तुमारे पापों का हिस्सा नहीं बनूँगा अंजान आदमी, मेरे साथ आजाओ, एस करोगे मैं सड़ोगे यहाँ, आदमी, मैं मर जाओंगा, सड़ जाओंगा, लेकिन तुमारे जैसा नहीं बनूँगा अंजान आदमी चला गया कुछ दिन बीट गये, अब वो हार गया था, बेहोस था अचानक एक रोशनी पगठ हुली, और उसमें से आवाज आयो मैं तुमें लेने आया हूँ, आदमी बोला, बडले में क्या करना होगा रोशनी वाली आवाज, जो करना होगा, करना पड़ता, वो तुम कर चुके उस सैतान को मना करके, जो लोग उसको मना कर पाते हैं, मैं उसी के पास आता हूँ और आखिर मैं आता हूँ, चलो मैं आता हूँ